अब हमारा मौजू है Carlile and Rebentisch Knowledge Transformation Cycle. इस साइकिल में देखते हैं कि उन्होंने हमें क्या कुछ बताया है कि Carlile और Rebentisch ने 2003 में इन्होंने एक आर्टिकल लिखा, मैनेजमेंट साइंस जर्नल में छपा। आर्टिकल का टाइटल था Into the Black Box: the Knowledge Transformation Cycle. इसमें उन्होंने एम्फेसाइज किया कि path dependent nature of knowledge transfer from one organization group to another, कि किस तरह से एक मखसूस रास्ते से गुजरते हुए नॉलेज जो है वो ट्रांसफ़र होता है एक ग्रुप से दूसरे ग्रुप की तरफ। इस नॉलेज का आप ग्राफिकल मॉडल देखिए, इसके इसके अंदर तीन हिस्से हैं। इसमें देखिए सबसे पहला हिस्सा जो है वो स्टोरेज का है। स्टोरेज इसकी तफसील हम बाद में बयान करते हैं। उसके बाद यहाँ से नॉलेज जो है वो रिट्रीवल की तरफ जाता है और रिट्रीवल के बाद फिर ये यूज़ की तरफ जाते हुए ये ट्रांसफॉर्म होता है और ट्रांसफॉर्म होके ये उसी लूप में वापस फिर स्टोरेज की तरफ आता है। तो ये एरोज़ हमें बता रहे हैं कि ये नॉलेज मुसलसल जो है एक साइकिल की सूरत में store, retrieve, transform and again store, retrieve, transform होता है। ये तीनों स्टेप्स क्या हैं? सबसे पहले स्टोरेज है। स्टोरेज का मतलब ये है कि एग्जिस्टिंग नॉलेज में कुछ नया ऐड किया जाए और ये एक इस साइकिल में अंडरस्टूड बात समझी गई कि there is always some organizational knowledge that already exist. तो हर वक्त कुछ ना कुछ नॉलेज अवेलेबल होता है, although it may not be systematic and complete, कि उसको सिस्टमेटिकली हैंडल नहीं किया गया, उसको ऑर्गेनाइज नहीं किया गया और और वो कंप्लीट भी नहीं है। लेकिन ये नहीं हो सकता कि किसी ऑर्गेनाइजेशन के पास कुछ भी नॉलेज ना हो, तो नॉलेज कुछ ना कुछ होगा और उसी को हम नॉलेज का स्टोर कहेंगे। उसके बाद है जी retrieval. Knowledge can be retrieved from explicit store, कि जो एक्सप्लिसिट नॉलेज का स्टोर मौजूद है, यानी डेटाबेसेस हो सकते हैं, रिपोर्ट्स हो सकती हैं, कुछ और गाइडलाइंस, मैनुअल्स हो सकते हैं, उनमें से लिया जाए नॉलेज, या फिर and tacit knowledge from people, कि जो अफराद के जहनों में है, जो एम्प्लॉयज़ या ऑफिसर्स के जहनों में है, उसमें से नॉलेज को रिट्रीव किया जाए। Steps involved are identification, searching, finding and assessing needed knowledge. अब इन स्टेप्स की मदद से नॉलेज को रिट्रीव किया जाएगा। इसके बाद है जी transformation. When acquired knowledge is found useful, कि जब उसको एक यूज़ में से गुजार के, उसको एक एवेल्युएशन के प्रोसेस से गुजार के उसको जब यूज़फुल समझा जाएगा तो ट्रांसफॉर्मेशन की स्टेज शुरू होगी। अब जब नॉलेज ट्रांसफॉर्म होगा तो उसमें क्या क्या शामिल होगा? It involves documenting previously undocumented knowledge, कि पहले वो डॉक्यूमेंट नहीं था, अब उसे डॉक्यूमेंट किया जाए, रिफाइनिंग इट, उसको रिफाइन किया जाए। एडिंग न्यू मेटा डाटा, अब मेटा डाटा के मीनिंग यहाँ पे हैं डाटा अबाउट डाटा, उसके साथ कुछ उसका टाइटल, उसका ऑथर, उसकी डेट, उसकी बाकी इंफॉर्मेशन, बाकी तफसील उसमें ऐड की जाए। एंड अपडेटिंग द नॉलेज, कि जो एग्जिस्टिंग नॉलेज है उसको अपडेट किया जाए। तो इस तरीके से नॉलेज को स्टोर से निकाल के रिट्रीव किया जाता है। रिट्रीव के बाद उसको जब यूज़फुल समझा जाता है तो उसको ट्रांसफॉर्म किया जाता है और ट्रांसफॉर्म करने के बाद वो दोबारा से नॉलेज रिपॉजिटरी का हिस्सा बन जाता है।